Hello friend, welcome to my channel. दोस्तों, आरटीई के अंतर्गत निःशुल्क एडमिशन की प्रक्रिया स्टार्ट हो चुकी है यूकेजी, केजी वन, नर्सरी और फर्स्ट क्लास के लिए। तो किस प्रकार से आपको एडमिशन प्रक्रिया में भाग लेना है, चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने किसी ब्राउज़र को ओपन करके गूगल पर आ जाना है। गूगल पर आने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है RTE MP, इतना आपको टाइप करके सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपके सामने एक लिंक आ जाएगी, ऑनलाइन RTE एडमिशन लॉटरी, इस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आरटीई की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं निःशुल्क प्रवेश आवेदन पत्र सन 2022-23, यानी कि आज 16 जून से इसके आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पर देखिए पहले 2021-22 लिखा आ रहा था, लेकिन अब 22-23 आ गया है। इसके बाद यहाँ पर आपको आवश्यक सूचना में आवेदन से संबंधित संपूर्ण जानकारी दी गई है जिसे आप पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर आपको न्यूनतम आयु से संबंधित जानकारी दी गई है, केजी फर्स्ट और यहाँ पर फर्स्ट क्लास में कितना यहाँ पर आयु होना चाहिए। इसके बाद आपको एडमिशन के लिए जो है फॉर्म मिलेगा नीचे की ओर, तो यहाँ पर पूरी जानकारी आप एक बार अच्छे से कंफर्म करके पढ़ लीजिए। इसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर फॉर्म ए मिलेगा, कैपिटल अक्षर में आपको सारी डिटेल यहाँ पर भरनी होगी। सबसे पहले यहाँ पर प्रवेशार्थी का आप 9 अंकों का यहाँ पर समग्र आईडी इंटर करेंगे और इस साइड आपको फैमिली आईडी इंटर करना है। तो इसके बाद आपको यहाँ पर ग्रामीण या शहरी है तो वो आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको जिला चूज़ करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा जनपद पंचायत या आपकी नगर पालिका या नगर निगम जो भी है वो आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर अपना ग्राम पंचायत या जोन सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना वार्ड या अपना ग्राम सेलेक्ट करना होगा और इसके बाद आपको ऑप्शन मिलेगा अपना मोहल्ला या आपका जो भी साइट है उसका आप यहाँ पर नाम इंटर करेंगे। और इसके बाद आपको नेक्स्ट यहाँ पर ऑप्शन मिलता है मकान नंबर या फिर अपना कंप्लीट एड्रेस आपको यहाँ पर इंटर करना होगा टाइप करके। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना होगा, तो जो भी पालक है वो अपना स्वयं का मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर करेंगे। और इसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर अगर कोई अदर है तो वो भी आप यहाँ पर दे सकते हैं। कंफर्म करेंगे यहाँ पर सेकंड मोबाइल नंबर। यहाँ पर अगर ईमेल आईडी है तो आप यहाँ पर पालक की ईमेल आईडी डाल सकते हैं, जो भी पिता है उनकी ईमेल आईडी यहाँ पर इंटर कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको आधार में और यहाँ पर जन्म प्रमाण पत्र के अनुसार यहाँ पर आपको पिता की जानकारी यहाँ पर कैपिटल अक्षर में भरनी होगी। तो सबसे पहले आपको आधार में अंकित यहाँ पर छात्र का यहाँ पर नाम लिखना होगा जो भी आवेदक है, और यहाँ पर उसकी जाति या उपनाम लिख सकते हैं आप। इसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ लिखनी है आधार कार्ड के अनुसार।
यहाँ पर आपको जन्म प्रमाण पत्र के अनुसार यहाँ पर स्टूडेंट का नाम लिखना है। इसके बाद यहाँ पर उसका उपनाम या जाति या सरनेम आप लिखेंगे। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ लिखनी है जन्म प्रमाण पत्र के अनुसार। यहाँ पर आप जेंडर चूज़ करेंगे मेल फीमेल, और यहाँ पर आपको जाति टाइप करनी है S C S T O B C जो भी है वो आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रवेशार्थी का जो भी लिंग या जेंडर है वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे, मेल या फीमेल जो भी है। इसके बाद आपको कैटेगरी यहाँ पर टाइप करनी है, तो एस सी ओ बी सी या फिर जो भी है जनरल वो आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर पिता का नाम इंटर करना होगा, तो स्टूडेंट के फादर्स का नाम यहाँ पर आप इंग्लिश में टाइप कर दीजिए। यहाँ पर जन्म प्रमाण पत्र के अनुसार आपको पिता का उपनाम और पिता की यहाँ पर समग्र आईडी आपको नौ डिजिट की इंटर करना है। इसके बाद आप माता का नाम लिखेंगे यहाँ पर जन्म प्रमाण पत्र के अनुसार। इसके बाद माता का उपनाम और यहाँ पर मदर्स का समग्र आईडी नौ डिजिट का। अब आपको नीचे आना है, नीचे आपको मिलेगा यहाँ पर डॉक्यूमेंट ऑप्शन। तो यहाँ पर अगर आपके पास बीपीएल कार्ड है तो वो सिलेक्ट करेंगे, अदर कोई आपका जाति संबंधित डॉक्यूमेंट है वो आप सिलेक्ट करेंगे, या फिर आपका जो भी पात्रता संबंधित जो आपके पास डॉक्यूमेंट है वो आप चूज़ करेंगे और उससे संबंधित आपको यहाँ पर जानकारी भरनी होगी। तो आप देख लीजिए आपको जो भी आपकी पात्रता है उससे संबंधित डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे। और इसके बाद आपको यहाँ पर स्कूल सेलेक्ट करना होगा, तो न्यूनतम आप तीन स्कूल यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं एडमिशन के लिए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लास सेलेक्ट करनी है, कौन सी क्लास में बच्चे का एडमिशन कराना है। इसके बाद आपको यहाँ पर पुनः कंफर्म करनी होगी क्लासेस, और यहाँ पर आपको प्राथमिकता देना है वन टू थ्री इस प्रकार से। और इसके बाद आपको यहाँ पर चयनित स्कूल का जो भी आईडी है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर प्रवेश हेतु जो भी आप स्कूल चयनित करना चाहते हैं उसका आप यहाँ पर नाम और पता लिखेंगे। और इसके बाद आपको नीचे यहाँ पर एक नोट दिया हुआ है, कॉलम में प्रवेशार्थी के निवास के स्कूल या ग्राम वार्ड या जो भी यहाँ पर आपके नज़दीकी स्कूल है उसके अनुसार आप यहाँ पर जानकारी सिलेक्ट करके यहाँ पर एंटर करेंगे। अगर आपको एक से अधिक स्कूल जोड़ना है तो आप अतिरिक्त विकल्प जोड़ें के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर आपको गलत जानकारी भरी लगती है तो आप गलत विकल्प हटा सकते हैं और यहाँ से आपको अपनी डिटेल सेव करनी होगी। तो इसके लिए आपको नीचे आना है। अब नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको देखिए सत्यापन हेतु निकटतम शिक्षा केंद्र को सिलेक्ट करना है, तो आप जिला चूज करेंगे, ब्लॉक सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर नज़दीकी जन शिक्षा केंद्र को सिलेक्ट करना है, यानी जो भी आपके नज़दीकी हायर सेकेंडरी स्कूल है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पर सत्यापन के लिए।
तो यहाँ पर हम यहाँ पर नज़दीकी स्कूल को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर बच्चे की फ़ोटो यहाँ पर सौ के बी की साइज़ तक आप अपलोड कर सकते हैं। तो आपको बढ़िया यहाँ पर क्लियर फ़ोटो अपलोड कर देनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर एडमिशन कोटा आरक्षित समूह से संबंधित जो भी आपने डॉक्यूमेंट है वो आप सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आपके पास बीपीएल कार्ड है तो वो आप अपलोड कर सकते हैं, या फिर आपने अदर कोई डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया है तो आप उसके अनुसार यहाँ पर 500 के बी तक फाइल में डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद आपको फिर से ऊपर आना है और यहाँ पर स्कूल विकल्प सेव करें के ऑप्शन पर क्लिक करके अपना डाटा सेव कर लेना है। तो जैसे ही यहाँ पर स्टूडेंट का पूरा डाटा सेव हो जाता है, इसके बाद आपके सामने प्रिंट आउट आ जाएगा और प्रिंट आउट आपको जो है निकाल कर अपने जो भी नज़दीकी स्कूल है उसमें आप सत्यापन के लिए जा सकते हैं। सत्यापन के पश्चात बच्चे का यहाँ पर कंफर्म हो जाएगा और इसके बाद जो भी लॉटरी के माध्यम से लिस्ट जारी की जाएगी, उसके बाद जो है आप बच्चे का एडमिशन चयनित स्कूल में करा सकते हैं। तो फ्रेंड, ये था एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आरटीई के तहत एडमिशन फॉर्म भरने का। I hope के दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक एंड शेयर। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्रेस कर लीजिए।